ये है class six English new gems Ratna Sagar lesson number twelve I can not remember my mother. ये पोम लिखी हुई है Rabindranath Tagore जी के द्वारा। Rabindranath Tagore जी ने ये पोएम लिखी है तो सबसे पहले हम इन्हीं के बारे में जान लेते हैं। Rabindranath Tagore जी का जन्म 1861 में हुआ था और 1941 में इनकी डेथ हुई थी। ये इंडिया के ग्रेटेस्ट पोइट माने जाते हैं और इन्होंने ही हमारा नेशनल एंथम जन गण मन इसको कंपोज किया था। इनके जो वर्क है, इनके वर्क के वजह से इन्हें बहुत ही प्यार मिला है। इनका जो वर्क है उसमें इनके जो लिरिक्स हैं बहुत ही सुंदर होते हैं और बहुत ही गहराइयों से लिखे जाते हैं, जिनसे हमें इनके नेचर और होमलैंड के जो प्रति इनका प्यार है वो पता चलता है। इनके साथ साथ इन्हें नोबल प्राइज़ इन लिटरेचर में मतलब लिटरेचर में नोबल प्राइज़ भी मिला था 1930 में for collection of poem Gitanjali के लिए। अब हम इनकी पोएम स्टार्ट करने वाले हैं, पर पोएम से पहले हम ये जान लेते हैं कि इन्होंने ये पोएम लिखी क्यों है। देखिए, जो पोएम है I can not remember my mother, इसमें कह रहे हैं कि मैं अपनी मदर को याद नहीं कर पा रहा। मतलब जो पोइट हैं यानी Rabindranath Tagore जी, जब इनकी कम उम्र थी, यानी ये बहुत ही छोटे बच्चे थे, यानी फोर्टीन ईयर्स के थे लगभग, तो इनकी जो मदर थी उनकी जल्दी ही डेथ हो गई थी। तो डेथ होने की वजह से ये अपनी मदर को ज़्यादा याद नहीं कर पाए, ये नहीं पहचान पा रहे हैं कि इनकी याददाश्त नहीं आ पा रही है कि किस तरीके से उनकी मदर दिखती थी या फिर उनकी मदर कैसी थी। तो उन्हीं को ये यहाँ पे कुछ चीज़ों से याद करने की कोशिश कर रहे हैं, जो कुछ चीज़ें हैं जो इनको अपनी मदर की याद दिलाती हैं, तो उन्हीं चीज़ों के बारे में हम यहाँ पे पढ़ पा रहे हैं, पढ़ेंगे। तो फर्स्ट पैराग्राफ में पढ़ने वाले हैं। फर्स्ट पैराग्राफ की जो फर्स्ट लाइन है उसमें लिखा हुआ है I can not remember my mother. यानी देखो पोएम की जो हेडिंग है वही यहाँ से स्टार्ट हुई है, I can not remember my mother, यानी मैं अपनी मदर को याद नहीं कर पा रहा या फिर अपनी मदर को नहीं पहचान पा रहा कि वो दिखती कैसी थी। तो I can not remember my mother के बाद लिखा है only sometimes in the midst of my play. Midst मतलब होता है के दौरान और प्ले यानी खेल। तो कभी कभार खेल के दौरान a tune seems to hover over my play things, एक धुन मेरे आसपास आसपास मंडराती है जब मैं किसी चीज़ों से खेल रहा होता हूँ। यानी उनके जब कोई खिलौने या फिर कोई प्लेइंग खेलने की कुछ चीज़ें होती हैं, जब उनके आसपास कोई धुन जो है वो मंडरा रही होती है। The tune of the some song, ये धुन किसी गाने की है। That she used to hum while rocking my cradle, वही धुन जिसको वो गाती थी या फिर गुनगुनाती थी जब मेरी जो पालना है जिसमें पालने में झूला करते थे वो उसे उन्हें पालने में झुलाया करती थी, उस समय वह इस गाने को गुनगुनाया करती थी। तो इस संगीत से, इस धुन से उन्हें अपनी मदर की याद आ रही है। नेक्स्ट है इसी पोएम का second paragraph I can not remember my mother वही लाइन फिर से रिपीट हुई है कि मैं अपनी मदर को याद नहीं कर पा रहा हूँ। But when in the early autumn morning early autumn morning मतलब ऑटम होता है पतझड़ का मौसम, यानी पतझड़ के मौसम में सुबह सुबह the smell of shiuli flower float in the air. अब देखो स्यूली फ्लावर कौन सा है, एक फ्लावर होता है वाइट कलर का, जिसे मंदिर में भी लगाया चढ़ाया जाता है और बालों में भी लगाया जाता है, ठीक है। और इसके बीच में ऑरेंज कलर होता है, तो इन्हीं फ्लावर्स को यहाँ पे भी होगा, ठीक है। इन्हीं फ्लावर्स की जो स्मेल है वो हवा में तैरती हुई उन्हें सुंगाई देती है, मतलब स्मेल आती है उसकी कि हवा में तैर रही है उसकी smell. The scent of morning service in the temple, अब यही जो खुशबू है, यही खुशबू टेम्पल में सुबह सुबह टेम्पल से आती है, यानी टेम्पल में इसकी खुशबू आती है जब फूलों को चढ़ाया जाता है। Comes to me as the scent of my mother, ये खुशबू मेरी तरफ आती है, मुझे अपनी मदर की याद दिलाती है। यानी ये जो फ्लावर्स हैं ये शायद इसकी मदर अपने मतलब टेम्पल्स में ले जाया करती होगी या फिर अपनी आ, किसी काम में इन फ्लावर्स को इस्तेमाल करती होगी, जिस वजह से उन्हें अपने इन फ्लावर्स की स्मेल से अपनी मदर की याद आ जाती है। नेक्स्ट है last paragraph, I can not remember my mother, वही लाइन फिर से रिपीट हुई है कि मैं अपनी मदर को याद नहीं कर पा रहा हूँ। Only when from my bedroom window I send my eyes into the blue of the distance sky. अब देखो यहाँ पे क्या कह रही हैं, डिस्टेंस का मतलब होता है दूर, दूर, ब्लू यानी नीला। तो वो कह रहे हैं कि ओनली मतलब पर, मतलब कब या उन्हें याद आता है, व्हेन फ्रॉम माय बेडरूम, मतलब अपने बेडरूम से जब वो विंडो से, बेडरूम का जो विंडो है उससे अपनी नज़रों से, अपनी नज़रों से, अपनी आँखों को से देखते हैं नीले दूर आसमान को, यानी कि वो अपने बेडरूम में हैं और अपनी खिड़की से बाहर की तरफ नीले आसमान को देख रहे हैं, दूर नीले आसमान को, तो उन्हें कैसा फील होता है, I feel that the stillness of my mother gaze on my face has spread all over the sky. वही वही शांति जो मैं फील करता हूँ जब मेरी मदर अपनी नज़रों से मुझे देखती है, जब मुझे शांति मिलती है, वही जो शांति मेरे चेहरे पर आती है, लगता है वो पूरे आसमान में फैल चुकी है। अब देखो इस पोएम के हमने क्या पढ़ा था, मैं एक बार ऐसे रिपीट कर देता हूँ हिंदी में ही टोटल, और इस बार मैं लाइन नहीं पढ़ने वाला तो आपको सही अच्छे से पोएम शायद समझ आ जाएगी। तो यहाँ पे देखो पोएम की फर्स्ट पैराग्राफ ने हमने पढ़ा था कि जो Rabindranath Tagore जी हैं वो कहते हैं कि मुझे अपनी मदर की याद नहीं आ पा रही है, पर कुछ चीज़ें हैं जैसे कि खेल के दौरान मुझे एक धुन सुनाई देती है जो मेरी चीज़ों के आसपास मंडराती है, और वह जो धुन है वो किसी सॉन्ग की हो सकती है, और यही सॉन्ग मेरी माँ जो है मेरे मुझे झूला झुलाते वक्त या फिर किसी पालने में जब झूला झुलाती थी तो तभी यही गाना मुझे मेरे सामने गुनगुनाया करती थी, तो इस गाने से उन्हें याद आता था। नेक्स्ट पैराग्राफ में हमने पढ़ा फ्लावर के बारे में कि जब उन्होंने यही कहा कि मैं अपनी मदर को याद नहीं कर पा रहा, जब ऑटम के सीज़न में सुबह सुबह मॉर्निंग के समय हवा में सूली फ्लावर्स की खुशबू आती है या फिर टेंपल से जब फूल चढ़ाए जाते हैं सुबह सुबह जब वो खुशबू आती है तब उन्हें अपनी मदर की याद आती है। शायद उनकी मदर इन फ्लावर्स को यूज़ करती होगी। नेक्स्ट है, नेक्स्ट पैराग्राफ में उन्हें आसमान से अपनी मदर की याद आती है। वो कहते हैं कि मैं अपनी मदर को याद नहीं कर पा रहा हूँ, पर जब मैं अपनी बेडरूम से वाली खिड़की से बाहर की तरफ दूर आसमान को देखता हूँ, डिस्टेंस यानी दूर आसमान को देखता हूँ, तो मुझे फील होता है वैसी, मुझे फील मतलब मुझे शांति महसूस होती है जब मेरी माँ मुझे देखती है। यानी जब उनकी माँ उन्हें उनकी तरफ देखती है प्यार भरी नज़र से और उन्हें जो शांति मिलती है, उनके चेहरे पर जो शांति आती है, वो ऐसा लगता है पूरे आसमान में फैल चुकी है। इस तरीके से Rabindranath Tagore ने इस पोएम को अपनी माँ के लिए कंपोज किया है। तो ये पोएम यहाँ पे फिनिश होती है। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, और अगर आपको इसके question answer चाहिए तो इसके लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में question answer भी जल्दी ही मिल जाएंगे और बाकी चैप्टर के एक्सप्लेनेशन भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। And thank you, have a nice day.